ओम श्री हनुमते नमः। Shreehanuman Astrology प्रिय मित्रों नमस्कार। आज आपको जानकारी देंगे महाफरवरी यानी फरवरी का महीना 2023 कैसा रहेगा, क्या ग्रहों के शुभाशुभ प्रभाव घटित होंगे। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आपका स्वास्थ्य, आपकी हेल्थ, आपका धन परिवार, फैमिली फाइनेंस, आपकी सेविंग, इन्वेस्टमेंट, पैतृक संपत्ति, छोटी मोटी यात्राएं, ट्रैवलिंग, आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस, भूमि मकान वाहन प्रॉपर्टी, लग्जरी लाइफ, आपका संतान सुख, विद्या, एजुकेशन, तरक्की, उन्नति, नई नौकरी, शत्रु, ऋण और रोग की स्थिति, आपका दाम्पत्य जीवन, वैवाहिक जीवन, आपके नए विवाह संबंध, प्रेम संबंध, बिजनेस, व्यवसाय, पार्टनरशिप, विदेशों की यात्राएं, लंबी दूरी की यात्राएं, तरक्की, उन्नति, करियर और लाभ की दृष्टि से कैसा रहेगा, इसकी आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। लेकिन cut to cut, point to point बात करेंगे, आपका ज़्यादा समय नहीं लेंगे। देखिए मित्रों, यह फलादेश चंद्र राशि पर आधारित है। इस अगर आपको अपनी चंद्र राशि नहीं मालूम है तो अपने प्रचलित नाम से देख लीजिए। चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन दबाएं, वीडियो अच्छी लगे कमेंट बॉक्स में जाएं, लिखें जय श्री राम, जय श्री हनुमान। एक नज़र ग्रह गोचर पर डाल लेते हैं। सूर्य अभी धनु राशि में संचार कर रहे हैं, सॉरी मकर राशि में संचार कर रहे हैं। तेरह फरवरी को कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। मंगल मार्गीय अवस्था में वृषभ राशि में ही संचार करेंगे। बुध आपके धनु राशि में रहेंगे। सात फरवरी को मकर राशि में प्रवेश करेंगे और सत्ताईस फरवरी को पुनः कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। गुरु आपके मार्गी होकर मीन राशि में, स्वग्रही मीन राशि में संचार कर रहे हैं। शुक्र आपके कुंभ राशि में रहेंगे और पंद्रह तारीख को, पंद्रह फरवरी को अपनी उच्च मीन राशि में प्रवेश करेंगे। शनि आपके मार्गी होकर कुंभ राशि में संचार कर रहे हैं, जो उनकी मूल त्रिकोण राशि है। राहु आपके वक्री अवस्था में मेष राशि में संचार कर रहे हैं और केतु वक्री अवस्था में तुला राशि में। यह आपके ग्रह गोचर की स्थिति। देखिए मित्रों, इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे कुंभ राशि वाले जातकों के लिए माह फरवरी फरवरी का महीना कैसा रहेगा, क्या ग्रहों के शुभाशुभ प्रभाव घटित होंगे। पहले स्वास्थ्य की दृष्टि से यहाँ पर देखिए, शनिदेव आपकी मूल त्रिकोण राशि में, आपके लगन में, आपकी राशि में संचार कर रहे हैं, जो कि पंच महापुरुष योग में से एक योग होता है, शश नामक योग। शश नामक योग बनाकर बैठे हैं, जो कि अच्छी स्थिति है। हालांकि आपके ऊपर पूर्ण रूप से शनि आपको, शनि की साढ़े सती आपको प्रभावित कर रहा है, लेकिन यहाँ पर जो शनि शश नाम का योग बनाकर बैठे हैं, यह स्थिति आपके अनुकूल है। लेकिन तेरह तारीख को जब वहाँ सूर्य ट्रांजिट करेंगे तो सूर्य और शनि पिता पुत्र हैं। सूर्य पिता हैं और शनि पुत्र हैं, दोनों में आपस में शत्रुता है। तो यह स्थिति थोड़ी चिंताजनक है, लेकिन वहाँ पर पंद्रह तारीख तक शुक्र संचार कर रहे हैं, थोड़ा मैनेजमेंट, थोड़ा बैलेंस भी बना रहेगा। लेकिन फिर भी शारीरिक मानसिक संतुलन गड़बड़ाएगा, इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन, कंफ्यूजन बनते कामों में अड़चने, रुकावटें, हेल्थ इश्यूज। तो जल्दबाजी में कोई निर्णय मत लें, कार्य करने की शक्ति, इच्छा शक्ति, व्हील पावर थोड़ी वीक हो सकती है, थोड़ा कंफ्यूजन, मेंटल स्टेबिलिटी में कमी, थोड़ा धैर्य और संयम रखिए, जल्दबाजी में कोई निर्णय मत लीजिए और थोड़े हेल्थ के प्रति भी अपने सावधानी बरतें, थोड़े सजग रहें। फैमिली फाइनेंस की बात कर लेते हैं तो बहुत अच्छी स्थिति है। परिवार के बीच में कोई मतभेद डिफरेंसेस चल रहे थे बिल्कुल दूर होंगे और परिवार वालों से लाभ, बेनिफिट, सहयोग, कोई फाइनेंशियल लाभ आप गेन कर सकते हैं। जमा धन कोष, बैंक बैलेंस में वृद्धि होगी। भविष्य के लिए कोई निवेश करना चाहें तो कर सकते हैं। पैतृक संपत्ति की प्राप्ति हो सकती है। बहुत अच्छे अच्छा योग यहाँ पर बन रहा है। परिवार वालों का भरपूर लाभ और आपके परिवार में किसी नए व्यक्ति का आगमन भी हो सकता है। अच्छी स्थिति है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। छोटी मोटी यात्राएं, ट्रैवलिंग करते हैं, थोड़ा सावधानी बरतिए। समय समय पर थोड़ी नकारात्मक सोच, नकारात्मकता आपके अंदर थोड़ी आ सकती है, नकारात्मक सोच उत्पन्न हो सकती है, लेकिन आपको नकारात्मक सोच अपने अंदर उत्पन्न उत्पन्न मत होने दें। सकारात्मक सोच बनाए रखें, पॉजिटिव थॉट्स बनाए रखें। भविष्य को लेकर अनजाना डर, अनजाना भय, इनसिक्योरिटी, कॉन्फिडेंस लूज ये हो सकता है, लेकिन आप अपना अपने ऊपर आत्मविश्वास आप अपना बनाए रखें, सकारात्मक सोच बनाए रखें और धैर्य और संयम का परिचय दें। छोटे भाई बहन, मित्र वर्ग, पड़ोसी, वेल विशर, मिलने जुलने वाले लोग, उनके साथ अपने संबंधों को ठीक रखें। थोड़े संबंध खराब होने की संभावना है, उनके बीच में आपकी इंपॉर्टेंस खराब हो सकती है, लेकिन अपने संबंधों को खराब मत होने दें। थोड़े समय की बाद आगे स्थिति आपके अनुकूल बनेगी। भूमि, मकान, वाहन, प्रॉपर्टी को लेकर यहाँ पर अच्छी स्थिति है, शुभ स्थिति है। हालांकि मंगल वहाँ पर संचार कर रहे हैं, थोड़ा डिस्टर्ब तो कर रहे हैं, क्योंकि मंगल भूमि के भी कारक हैं। मंगल तो, तो डिस्टर्ब कर रहे हैं, लेकिन वहाँ के लॉर्ड जो शुक्र हैं, ये आपके घर में सुख संसाधनों में वृद्धि कराएंगे। भूमि, मकान, वाहन, प्रॉपर्टी का कोई लाभ आपको यहाँ पर मिलने की संभावना रहेगी। प्रयास कीजिए, सफलता मिलेगी। माता जी की हेल्थ का ध्यान रखिए, उनका आशीर्वाद बनाए रखें। घर में सुख संसाधनों में वृद्धि होगी, लग्जरी आइटम्स बढ़ने की संभावना रहेंगी। सुख शांति का माहौल रहेगा। समय समय पर थोड़े समय के लिए अशांति का माहौल क्रिएट हो सकता है, थोड़ा धैर्य और संयम रखें। संतान पक्ष को लेकर ये स्थिति आपकी बहुत ज़्यादा फेवर में नहीं है। सात तारीख तक तो स्थिति ठीक है, लेकिन सात तारीख के बाद स्थिति थोड़ी ख़राब रहेगी। संतान पक्ष को लेकर चिंता, टेंशन, कोई मतभेद, डिफरेंसेस या संतान का असहयोग, उनके कोई विवाह शादी में प्रॉब्लम, उनके हेल्थ इश्यूज, उनकी पढ़ाई में, नौकरी में या बिजनेस में कोई दिक्कत जिस वजह से आप थोड़े चिंतित रहें, परेशान रहें, संतुष्टि के भाव में कमी, आपको भी मेंटली थोड़ा इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन, कन्फ्यूजन थोड़े क्रिएट हो सकते हैं। विद्यार्थी वर्ग के लिए भी एकाग्रता के भाव में कमी आएगी, थोड़ा कॉन्सेंट्रेट कम कर पाएंगे। प्रयासरत हैं डिग्री, मास्टर डिग्री लेने के लिए थोड़ी रुकावटें, व्यवधान क्रिएट हो सकते हैं, लेकिन अंततः सफलता भी प्राप्त होगी। सात से सत्ताईस तारीख तक स्थिति आपके अनुकूल नहीं है। सात तारीख तक स्थिति ठीक है और सत्ताईस तारीख के बाद भी स्थिति फिर ठीक है। तो ये बीस दिन थोड़े से प्रिकॉशन लेने के हैं, जल्दबाजी में कोई निर्णय मत लें, थोड़ा संयम बनाए रखें। शत्रुओं से छुटकारा मिलेगा, शत्रुओं से मुक्ति मिलेगी, तरक्की उन्नति के अवसर मिलेंगे, नई नौकरी लगने के योग प्राप्त होंगे। कोई कर्जे बीमारी की स्थिति से जूझ रहे हैं वहाँ से राहत मिलेगी। थोड़ा प्रयास कीजिए, मेहनत कीजिए, सफलता निश्चित रूप से मिलेगी। दाम्पत्य जीवन की बात कर लेते हैं तो तेरह तारीख के बाद जब वहाँ पर सूर्य ट्रांजिट करेंगे, तेरह तारीख तक तो स्थिति बहुत अनुकूल नहीं है। पति पत्नी में मतभेद डिफरेंसेस, ये मतभेद डिफरेंसेस घर से बाहर निकलकर कोर्ट कचहरी तक पहुंच सकते हैं, डिवोर्स की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, संबंध विच्छेद हो सकते हैं, नए विवाह शादी के संबंध बनने जा रहे हैं, प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, व्यवधान आ सकते हैं। आ, प्रेम संबंधों में धोखा, चीटिंग, एक दूसरे के प्रति कोई नेम फेम आपका खराब हो सकता है, कोई आपका नाम खराब करने की कोशिश कर सकता है, कोई पार्टनर आपका। बिजनेसमैन है, व्यवसायी है, पार्टनरशिप में कार्य करना चाहते हैं तो तेरह तारीख तक तो बिल्कुल स्थगित कीजिए, नहीं तो लाभ की बजाय नुकसान होगा। तेरह के बाद धैर्य और संयम रखते हुए शुभ तिथि मुहूर्त में कोई कार्य आप करना चाहें पार्टनरशिप वगैरह में तो कर सकते हैं। उसके बाद आपका धीरे धीरे दाम्पत्य जीवन भी ठीक होना शुरू हो जाएगा। पति पत्नी के मतभेद डिफरेंसेस दूर होंगे, एक दूसरे के संबंध में प्रगाढ़ता मजबूती आएगी, लाभ बेनिफिट सहयोग मिलेगा, एक दूसरे के प्रति संतुष्टि के भाव में कमी थी, संतुष्टि आपको मिलेगी। नए विवाह शादी के संबंध आपके बन सकते हैं, रुकावटें व्यवधान के बावजूद आपके नए कई संबंध आपके जुड़ सकते हैं विवाह शादी के। प्रेम संबंध पहले से चल रहे हैं, विवाह शादी में तब्दील हो सकते हैं, संबंधों का लाभ मिलेगा। तेरह तारीख के बाद स्थिति थोड़ी अनुकूल बननी शुरू हो जाएगी। तरक्की उन्नति के अवसर मिलेंगे, भाग्य आपको पूरा सपोर्ट करेगा, साथ देगा। पिता के स्वास्थ्य का थोड़ा ध्यान रखिए, पिता का भरपूर लाभ, सहयोग, आशीर्वाद प्राप्त होगा। विदेशों की यात्रा में व्यवधान रुकावटें आ रही थी दूर होंगी, विदेशों की यात्राएं संपन्न होंगी, लंबी दूरी की यात्राओं का लाभ मिलेगा। धार्मिक स्थान की यात्राएं संभवतः आपकी हो सकती हैं और आध्यात्मिकता का भाव आपके अंदर उत्पन्न होगा। भगवान की जो आप पूजा पाठ, जो धर्म कर्म, आप चैरिटी जो भी करेंगे, भगवान की ब्लेसिंग आशीर्वाद प्राप्त होगा और भाग्य यहाँ पर आपको सपोर्ट करेगा। थोड़ा परिश्रम और मेहनत करने की आवश्यकता है, थोड़ा प्रयास कीजिए, मेहनत कीजिए, पुरुषार्थ कीजिए, निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। भाग्य आपका इंतजार कर रहा है। करियर व्यवसाय की दृष्टि से हालांकि वहाँ के लॉर्ड मंगल चौथे घर में वृषभ राशि में शत्रु राशि में संचार कर रहे हैं, लेकिन मंगल की करियर व्यवसाय के घर पर सप्तम भाव पर संपूर्ण दृष्टि पड़ रही है।
सप्तम दृष्टि। तो करियर चलाने के लिए अगर आप बिजनेस करते हैं, नौकरी करते हैं या कोई अन्य कार्य करते हैं, सेल्फ एम्प्लॉय हैं, कोई बदलाव लाना चाहें, नौकरी में परिवर्तन करना चाहें, बिजनेस में कोई परिवर्तन करना है, नया कार्य व्यवसाय खोलना है, तो आप कर सकते हैं। जितना प्रयास, जितनी मेहनत, पुरुषार्थ करेंगे उसके अकॉर्डिंग शुभ फलों की प्राप्ति होगी, आपको स्थिरता प्रदान होगी और आप तरक्की उन्नति के अवसर आपको प्राप्त होंगे। लाभ की दृष्टि से भी अच्छी स्थिति रहेगी, आपके अनुकूल है, आपके फेवर में है। जहाँ से पैसा आता है, धन आता है आपका, आपके आय के स्रोत बने हुए हैं। सोर्स ऑफ इनकम कोई व्यवधान आ रही थी, रुकावटें आ रही थी, दूर होंगे। सोर्स ऑफ इनकम बढ़ेगा, बीच बीच में बड़े धन की प्राप्ति होगी। बड़े भाई बहन मित्र वर्ग, उनसे आप लाभ गेन करेंगे, बीच बीच में बड़े धन की प्राप्ति होगी। लेकिन जो ज़्यादा विदेशों में है उनके लिए समय बहुत ज़्यादा अनुकूल नहीं है। को उनकी नौकरी जा सकती है, कोई बिजनेस में कोई प्रॉब्लम आ सकती है, आपका विदेशों से कोई संबंध है, आप विदेश आते जाते हैं, कोई आपके सम, आपका एक्सपोर्ट इंपोर्ट का कोई अन्य कार्य है, संबंध खराब हो सकते हैं, पैसा फंस सकता है, अटक सकता है, आपके कॉन्टैक्ट्स खराब हो सकते हैं, और वेस्ट एक्सपेंडिचर, पैसे का व्यर्थ नुकसान, पैसे का लॉस होना, चोरी होना, पैसा फंसना, अटकना, कोर्ट कचहरी में मुकदमा चल रहा है, वहाँ से भी कोई आपकी बात खराब हो सकती है, आपका नाम खराब हो सकता है। देखिए मित्रों, <coughs> यह जो फलादेश है चंद्र राशि पर आधारित है, इसकी अपनी इंपॉर्टेंस है, अपनी अहमियत है, लेकिन जो आपकी लगन कुंडली, जन्म कुंडली होती है, उसका सर्वाधिक महत्व होता है। वह आपका प्रारब्ध है, पिछले जन्म के कर्म है और इस जन्म का मिरर है, आईना है, दर्पण है, आपका आधारभूत है। अगर कुंभ राशि वाले जातकों की जन्म कुंडली के अंदर किसी ग्रह की दशा अंतर्दशा आपके अनुकूल, आपके पक्ष में चल रही है, तब संभव होता है यह शनि की साढ़े सती भी आपको बहुत नुकसान नहीं देगी। यह महा आपके लिए तरक्कीदायक, लाभदायक, उन्नतिदायक सिद्ध होगा। और अगर आपकी जन्म कुंडली के अंदर जो कुंभ राशि वाले जातक हैं, किसी ग्रह की दशा अंतर्दशा भी आपके प्रतिकूल है, आपके अनुकूल नहीं है, आपके पक्ष में नहीं है, तब संभवतः है ग्रहों के दुष्प्रभाव देखने को मिल सकते हैं और बड़ी कठिनाइयाँ, परेशानियाँ आपको सामना, सामने आपके आ सकती हैं। तो मित्रों, एक बार कुंडली का विश्लेषण जरूर कराएं। जब जन्म कुंडली का विश्लेषण होता है, दोनों चीज़ें टैली होती हैं, दोनों चीज़ों का एनालिसिस होता है, शत प्रतिशत परिणाम आपके साथ सामने आते हैं। और छोटे छोटे उपाय करने से आप ग्रहों के दुष्प्रभाव से बचते हैं, आपके तरक्की उन्नति के मार्ग प्रशस्त होते हैं। उपाय के तौर पर यहाँ पे कुंभ राशि वाले जातकों के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि देखिए यहाँ पर मंगल भी आपको डिस्टर्ब कर रहा है, सूर्य भी आपको डिस्टर्ब कर रहा है और आपको शनि भी यहाँ पर साढ़े सती आप शनि से जूझ रहे हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आप स्नान आदि से आप निर्वृत्त हो जाएं और सूर्य भगवान को अर्घ्य दें और वहीं पर खड़े होकर ओम घृणी सूर्याय नमः, ओम घृणी सूर्याय नमः इस मंत्र का एक मिनट तक जाप करें। फिर आप अपने पूजा के स्थान पर आ जाएं, वहाँ पर एक दीपक जलाएं और ओम गंग गणपति नमः 27 टाइम या 108 टाइम्स इसका जाप करें और श्रद्धापूर्वक एक हनुमान चालीसा का पाठ करें और साथ में एक संकट मोचन हनुमान अष्टक का पाठ करें, फिर हनुमान जी की आरती करें। और मंगलवार को लाल बूंदी का प्रसाद हनुमान जी को चढ़ाएं। रविवार को गुड़ से बने मीठे चावल पक्षियों को खिलाएं, काली चींटियों को गुड़ वाली शक्कर प्रतिदिन खिलाएं। और शनिवार को पीपल के वृक्ष पर सुबह या शाम को, यानी प्रातःकाल या सायंकाल, पीपल के वृक्ष पर, पीपल ट्री पर काला तिल, कच्चा दूध, पानी मिलाकर <clears throat> जय शनिदेव जय शनिदेव कहते हुए जल चढ़ाएं। और वहीं पर एक तिल के तेल का दीपक जलाएं, तीन प्रदक्षिणा करें, जय शनिदेव कहते हुए घर वापस आएं। मंगलवार और शनिवार को प्योरिटी से रहें, शुद्धता से रहें। अगर यह कार्य आप श्रद्धा विश्वास के साथ लगातार कंटिन्यूटी में करते हैं तो निश्चित रूप से आप ग्रहों के दुष्प्रभाव से बचेंगे और महाफरवरी, फरवरी का महीना आपके लिए लाभदायक, तरक्कीदायक, उन्नतिदायक सिद्ध होगा। सुखी रहें, स्वस्थ रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जय श्री राम, जय श्री हनुमान।